नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों मैं हूं advocatemanjeet त्रिपाठी। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण Topic पे। Topic ये है कि क्या आपको किसी के भी loan में guarantor बनना चाहिए या नहीं चाहिए। अगर आप loan में guarantor बनते हैं, किसी को गारंटी देते हैं, तो इसमें आपको क्या नुकसान हो सकता है और इसमें आपकी सिबिल खराब हो सकती है या नहीं। यदि वह व्यक्ति जो लोन लेने वाला है वह अपना लोन पेमेंट करने में, रीपेमेंट करने में डिफ़ॉल्ट कर देता है तो। मेरे पास बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आते हैं कि सर हम एक loan में गारंटी हैं और हमने गारंटी दी हुई है उसमें, तो क्या हमारे सिबिल पे कोई असर पड़ेगा, क्या हमारा भी मकान बिक सकता है अगर बॉरोवर ने पैसा नहीं दिया तो। ये समस्या बहुत ही गंभीर है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग इसी समस्या पर चर्चा करेंगे और यदि आपने भी किसी भी loan में गारंटी दी है तो यह वीडियो आपको पूरा देखना चाहिए, आप अंत तक देखिएगा, इसमें आपको सोल्यूशन भी मिलेगा और साथ ही साथ आपको रास्ता भी मैं बताऊंगा कि किस प्रकार से आप guarantor से बच सकते हैं और बॉरोवर से पैसा निकलवा सकते हैं यदि वह अपना लोन नहीं पे करता है तो। तो दोस्तों चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी चैनल में कोई वीडियो अपलोड हो तो उसके नोटिफिकेशन की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों देर नहीं करते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों देखिए क्या है, आज के समय में लोग दूसरे को बहुत ही ज़्यादा फंसा रहे हैं लोन की गारंटी में। अपने रिश्तेदारों को लोग फंसा देते हैं, अपने फ्रेंड को फंसा देते हैं या अपने पड़ोसी को फंसा देते हैं। तो देखिए क्या होता है कि जिसका जो माइंड होता है, जैसे बॉरोवर है, अगर वो कोई सिक्योर लोन लेने जा रहा है और उसकी क्रेडिट हिस्ट्री अच्छी नहीं है, cibil score उसका अच्छा नहीं है, तो बैंक उसके लिए गारंटी मांगता है। तो गारंटी में वो हमेशा उसी बंदे को या उसी व्यक्ति को वो ढूंढता है जिसने कभी लोन नहीं लिया और जिसने कभी लोन को पेमेंट करने में कोई दिक्कत नहीं की और जिसका cibil score बहुत अच्छा है और जिसके पास अच्छी खासी प्रॉपर्टी है और जो उसके बातों में आसानी से आ जाए। तो देखिए इसमें अगर आप गारंटी देते हैं तो आपके लिए क्या मुश्किल होगी। सबसे बड़ी बात तो ये है कि आपने किसी की गारंटी दी है और आपने भी अपनी प्रॉपर्टी मॉर्गेज की हुई है, तो इसमें आपकी प्रॉपर्टी जा सकती है। दूसरी बात यह है कि जब वह व्यक्ति लोन को रीपेमेंट नहीं करेगा तो बैंक वाले आपके ऊपर लीगल एक्शन लेंगे, तीसरी बात यह है कि जब वह लोन नहीं सेटल करेगा तो आप सेटल करेंगे तो इसमें आपकी CIBIL स्कोर भी खराब हो जाएगी, जिससे कि भविष्य में आपको कोई लोन नहीं मिलेगा। तो इस प्रकार की दिक्कतें आपको होनी शुरू हो जाएंगी। अब वह बोरोवर है, कहीं भाग गया और लीगल नोटिस आपके घर पे आ रही है, पैसा उसने लिया, सारे मजे उसने लिए और भुगतना आपको पड़ रहा है। तो इस कंडीशन में आप क्या कर सकते हैं, कैसे अपना बचाव कर सकते हैं? तो हमेशा सबसे पहले तो ऐसे व्यक्ति की गारंटी दीजिए जो कि पोजीशन में अच्छा हो और जिसकी क्रेडिट हिस्ट्री अच्छी हो। दूसरी बात यह है कि जो विश्वास के पात्र हो, लेकिन जब आप loan में guarantor बन जाते हैं तो ही उसका चेहरा सामने आता है और वह आपको समझ में आता है कि यह तो लफड़े वाला व्यक्ति है। तो इस कंडीशन में आपके लिए बचाव क्या है? आप हमेशा परेशान हो जाते हैं कि बैंक की तरफ से लीगल नोटिस आपको ही आ रही है। कभी-कभी तो आपने देखा होगा, प्रैक्टिकल की मैं बात कर रहा हूं, कि बॉरोवर की प्रॉपर्टी को छोड़ करके guarantor की प्रॉपर्टी को बैंक ऑक्शन करने लगते हैं। तो इसमें बॉरोवर और बैंक का मैनेजर दोनों मिल जाते हैं। जो लफड़े वाला बॉरोवर होता है उसकी सेटिंग रहती है बैंकों के साथ, तो वो भोले भाले लोगों को फंसा करके उनकी प्रॉपर्टी को नीलाम करवाने के लिए लीगल नोटिस जानबूझ करके वह डिफॉल्ट करता है और लीगल नोटिस भिजवाता है। तो ऐसे कंडीशन में सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए, अगर आपने किसी को गारंटी दी है और किसी ने लोन लिया है और जैसे ही वह एनपीए हो जाता है तभी से आप उसके ऊपर नज़र रखना शुरू कर दीजिए। अगर वह एनपीए के बाद भी पैसा पेमेंट नहीं करता है और तेरह दो की नोटिस आपको आती है तो यहाँ पे सीधे सीधे आप उस बॉरोवर को चेतावनी के साथ उसे ये कहिए कि अगले एक हफ्ते के अंदर अगर तुमने पैसा पे नहीं किया तो मैं तुम्हारे ऊपर चार सौ बीसी आईपीसी की धारा चार सौ बीसी के अंतर्गत धोखाधड़ी के मामले में मुकदमा फाइल कर दूंगा। अगर उससे भी वह नहीं संभलता है, आपकी बात को नहीं मानता है, बैंक का पैसा नहीं देता है, तो आप बिल्कुल उसके ऊपर एफआईआर करिए, धोखाधड़ी का मुकदमा फाइल कर दीजिए और उसे जेल भेज दीजिए। देखिए, धोखाधड़ी का मुकदमा जैसा ही उसके ऊपर फाइल होगा वह तुरंत बैंक का पैसा देने के लिए तैयार हो जाएगा। ऐसे बहुत सारे लोग मार्केट में घूम रहे हैं जो दूसरों को फंसा करके अपने मित्रों को, अपने रिश्तेदारों को, लोग पैसों के लिए रिश्ते नहीं देखते हैं। तो आप बॉरोवर से पैसा इसी तरीके से निकलवा सकते हैं, उसके ऊपर चार सौ बीसी यानी धोखाधड़ी का मुकदमा फाइल कर सकते हैं। दोस्तों, यह एक बहुत ही बढ़िया उपाय है बॉरोवर से पैसा निकलवाने के लिए, अन्यथा आपके ऊपर लीगल एक्शन हो सकते हैं, बैंक आप ही की प्रॉपर्टी बेच सकता है।
तो आप बैंक मैनेजर और बोरोवर दोनों के नाम से चार सौ बीसी का मुकदमा कर सकते हैं कि बोरोवर का प्रॉपर्टी जब है तो हमारी प्रॉपर्टी को आप कैसे बेच सकते हैं। तो दोस्तों यह इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में जा करके कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यदि आपने भी किसी भी बैंक से कोई भी लोन लिया है और बैंक वाले आपको परेशान कर रहे हैं, चाहे वो पर्सनल लोन हो चाहे वो सिक्योर लोन हो, तो आप स्क्रीन पे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं और आप घर बैठे ही अपने लिए एक लीगल एडवाइस ले सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसे अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर प्रदान करिएगा। Thank you so much. जय हिंद दोस्तों।